एक वस्तु जो चुम्बक एक शेत्रका उत्पदन करने और धुरूव के अनलाइक पोल्स को अकर्षित करने और धुरूव के लाइक पोल्स को हटाने में सक्षम होते हैं उन्हें मैगनेट या चुम्बक कहा जाता है चुम्बक के कई प्रकार होते हैं जैसे कि स्थाई चुम्बक इसमें फिराइट और अल्निको चुम्बक का समावश होता है इसके अलावा अल्स्थाई चुम्बक और इलेक्ट्रो मैगनेट आदि मैगनेट का इस्तेमल, मैगनेटिक निडल, मरिन्स कमपस, इसके आलवा जनरेटर्स, इलेक्ट्रिक मोटर, स्पीकर, इलेक्ट्रिक बेल, साथ ही इसका इस्तेमल लोहा के बदर्थ, दुसरे ठोस मिश्रण में से अलग करने के लिए किया जाता है प्रत्यक चुम्बक काले रंग के होते हैं, जो लोहे का ही एक पौम होता है, लेकिन प्राक्रोचिक चुम्बक की ताकत कम होती है, इसके आलवा प्राक्रोचिक चुम्बक की उपलबदता भी कम है, लेकिन पूरी जुनिया में चुम्बक की मांग दिन्बदिन बढ़ रही है इसलिए मीडी याने महारश्ट इंडस्ट्रीज डेवलपमेंट इंस्टिटूट आपके लेकर आया है फेराइट मैगनेट मैनुफेक्टरिंग बिजनेस बर एक डॉक्युमेंटरी मैगनेट बनाने के लिए अलनिको, सिरैमिक, मरियम कोबल्ट, नियोडाइमियम का इस्तेमाल किया जाता है मशिनरीज, डिजनेस को शुरू करने के लिए आपको मेटल क्रशिंग मशिन, होट फरनेस, पॉलिशिंग, एवर ग्रैंडिंग मशिन, चैंफरिंग मशिन, मैगनिटाइजेशन उनिट की ज़रूरत होती है प्रोसेस, आवशक्ता के नुसर इन में से किसी भी दातो को लेकर पीसा जाता है और उसे पिगला कर आवशक्ता के अनुसर शेप दिया जाता है ठंडा होने के बाद मैगनिट को अच्चे से घिसा जाता है ताकि मैगनिट की सतह बिल्कुल स्मूद रहे और उस पर भड़िया फिनिशिंग आए पॉलिश करके मैगनिट को सही शेप मिल जाता है बाद में एक-एक मैगनिट की इलेक्रो मैगनिटाइजेशन प्रोसेस की जाती है याने इन मैगनिट में से इलेक्ट्रिसिटी गुजार कर इनकी चुम्बक ये ताकत बढ़ा ही जाती है सारे टेस्ट पूरे होने के बाद मैगनेट को पैकिंग इस प्रकार की जाती है ताकि इसके भीतर कुछ भी हवा न फसे और इन मैगनेट पर कोई जंग भी नहीं आ पाए इस प्रकार हमने फेराइट मैगनेट मैनुफेक्चरिंग बिजनेस के बारे में जानकरी लिए इस व्यवसाई की अधिक जानकरी पाने के लिए आप हमें संपर्क कर सकते हो या स्क्रीन पर दिये गए वेबसाइट को विजिट भी कर सकते हो ऐसी ही नए बिजनेस आइडिया के लिए आप हमारे यूटूब चैनल मीडिय उद्ध्यों की विश्व को सब्स्राइब किजिए और नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक किजिए और वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेर करना ना भूले